हैलो दोस्तों आज हम काना जी का ये ट्रेस सलाईयों के द्वारा बनाया हुआ लेकर आये हैं ये दो कलर में बनाये हुए हैं ये चार से पांच नंबर के काना जी का है अगर इसे आप छोटा रूप देना चाहती है जीरो से लेकर दो नंबर के काना जी का बनाना चाहती है त और फूलों की संख्या यहां पे कम कर दें अगर आप जुगल जोडी में राधा कृष्ण जी का भी डालना चाहती है इस डिजाइन को तो आप पहले उनका चोली तयार कर ले चोली 12 इंच के चोली का लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे चोली तयार करने के बाद में आप इस डिजाइन को उसपे डाल सकती है आएए देखते हैं कैसे बनता है इसे शुरू करने के लिए हम 3-ply काउन लेंगे यह 3-ply काउन है उससे हम चोली बुनेंगे अब आप इसके बाद कोई भी आप कलर ले ले दुसरे कलर से दुसरे कलर से आप सलाई पे फंदा डालें इस तरह से ये हम 4 से 5 नंबर के कानाजी का बना रहे हैं तो यहाँ पे हम फंदा रखेंगे 22 फंदा से हम यहाँ पे शुरू करेंगे ठीक है तो 22 फंता से शुरू करेंगे चुकि हम double बाउडर यहां पे बना रहे हैं गलासे उठा रहे हैं चोली और double बाउडर बना रहे हैं इसके लिए हम यहां 11 फंता लेंगे है उस कलर को हम यहां पे जोड़ लेंगे जोड़ने के बाद में पांच सलाई हम उल्टा तरब से उल्टा और सीधा तरब से सीधा बुन लेंगे देखिए अब हम यहां पे किस तरह से जोड़ेंगे आप चाहे तो यहां पे गाट लगा सकती है इस तरीके से अब हम यहां सीधा तरब से सीधा और उल्टा तरब से उल्टा बुनते हुए पांच सलाई कम्पलीट कर लेंगे पांच सलाई कम्पलीट कर लेने के बाद में देखिए हम पांच सलाई कम्पलीट कर लेने के बाद में देखिए हम पांच सलाई कम्पलीट कर लेने के बाद में हम इसे डबल करेंगे जो हम 11 यहाँ पे फंदा डाले हुए थो यहाँ पे 12 फंदा आ जाएगा एक फंदा इस से बूनेंगे और एक फंदा हम यहाँ से उठाएंगे पीला कलर के नीचे जो कलर दिखे रहा है जिस से हम चोली बनाना है हमें यहां से उठाएंगे तो हम इस तरह से उल्टा एक उल्टा भूनेंगे सबसे पहले सलाई पर जो है फंदा इसके बाद फंदे को नीचे की ओर करेंगे अब हम इसी सलाई से इस फंदे को उठा लेंगे और सिधा भूनेंगे इस तरह से सिधा फिर से उल्टा एक भूनेंगे स सलाइपर का फंदा फिर से फंदे को नीचे की और करेंगे और यहां से एक फंदा हम उठाएंगे ठीक बगल का फंदा एक इस तरह उठाएं इसे हम सिधा बुनेंगे यानि कि हमें एक सलाइपर का फंदा बुनना है और एक फंदा इस अस्थान से उठा कर बुनना है इस तरी दाल देंगे आप उससे help ले सकती हैं तो यहाँ पे 11 फंदा हम डाले हुए थे 11 से just double हो गया हमारे पास यानि 22 फंदा हमारे पास हो जाएगा 22 फंदा बून लेने के बाद में फिर हम दो लाइन बॉर्डर बून लेंगे एक उल्टा है एक सीधा का बॉर्डर हम बना रहे हैं तो यह दो लाइन हम बून लेंगे और तिसरे से फिर हम जाली बनाना सुरू करेंगे यह इस तरह से हम पूंचुके अब यहां पर फंदे को यह फंदे को खोल सकती है इस तरह से हम यह फंदा जो अलग कलर से डाले हुए है इसे हम इस तरीके से खोलते चले जाएंगे तो इस तरह से हम इसे खोलते हुए सारे फंदों को यहां पर हम खोल लेने के बाद में दो सलाई एक शीधा और एक उलटा का हम यहां पर तयार कर लेंगे यहाँ पे हमें 23 फंदा रखना होगा चुकि अगर हम 11 फंदा रखें तो 22 फंदा हमारा हुआ 11 का जेस्ट डबल 22 और हमें यहाँ पे 23 फंदा चाहिए अगर हम 12 फंदा रखते तो 24 हो जाता एक जादा हो जाता तो अगर आप 12 फंदा रखती है और 24 जाता तो 2 का 1 आपको करना पड़ता लेकिन हम यहाँ पे 11 रखे थे तो 12 फंदा हुआ तो देखिए यहाँ शुरुवात में ही एक फंदा हम और बढ़ा लिए हैं यहाँ पे तो हमारे पास फंदा हो गया है 23 फंदा अब 23 फंदा हो जाने के बाद हम 2 लाइन बॉर्डर का बूनते हुए से कम्प्लिट कर लेंगे इस तरह से इसके बाद हम यहाँ पे चोली बनाना यानि कि चोली का आगे फंदा को किस तरह से जाली बनाया जाता है वो हम जाली बनाना सुरू करेंगे सबसे पहले हम 2 लाइन बॉर्डर का बून कर कम्प्लिट कर लेंगे अब देखिए अब यहाँ पे हम फंदा बढ़ाएंगे फंदा बढ़ाएंगे तो सबसे पहले हम 2 फंदा उल्टा बून लेंगे क्योंकि हमें border के रूप में दो फंदा उल्टा बुनना है दो फंदा उल्टा बुनने के बाद एक फंदा सीधा बुनेंगे अब फंदे को अपनी ओर करेंगे और ये एक फंदा से हम दो जाली बनाएंगे ये एक जाली बन गया फिर से फंदे को अपनी ओर करेंगे और ये एक जाली बन जाएगा लेकिन ये जाली बनते समय ये फंदा जो हम ले रहे हैं इसकी हम गिंती करेंगे एक दो तीन तीन फंदा बुन लिये हम जाली बनाते हुए फिर से फंदे को अपनी ओर करेंगे और फिर एक जाली बनाएंगे इस तरह से फिर फंदे को अपनी ओर करेंगे और जाली बनाते हुए फंदे की हम गिन्ती भी करेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे तीन यहाँ पे, तीन यहाँ बीच में छे फंदे को अपनी ओर करेंगे, एक जाली बनाएंगे फिर से एक जाली बनाएंगे और फंदे की गिंती करेंगे एक, दो, तीन फंदे को अपनी ओर करेंगे, जाली बनाएंगे और जाली बनाते हुए फंदे की गिंती करेंगे एक, फंदे को अपनी ओर करेंगे और ये दो, उल्टा बुन देंगे क्योंकि हमें सुरू में और लाष्ट में, दो, उल्टा बुनना है ताकि सामने जो चोली का सामने का जो पॉर्सन आएगा वहाँ पे पौडर के रूप में ये दो उल्टा बुखेगा उल्टा तरफ से पूरा उल्टा बुनेंगे जब हम सीधा तरफ आएंगे तो फिर से हम उसी तरह उसी अस्थान पे जाली बनाते चले जाएंगे ये उल्टा तरफ से पूरा उल्टा complete होता है आब सीधा तरफ से देखे सीधा तरफ से यहां उल्टा बुनना है दो उल्टा बुनना है बाउडर की रूप में एक और एक दो फंदे को नीचे क्योर करेंगे एक और ये एक जाली बना तो बढ़ गया फंदा हमारा तो ये एक इस तरह अब यहाँ पे जाली बनाएंगे फिर से एक जाली फिर से एक जाली अब आगे बुनना सुरू करेंगे देखिए अब यहाँ पे फिर जाली बना हुआ है तो फिर से फंदे को अपनी ओर करके इस तरह से हम फिर से जाली बना लेंगे और फिर आगे बुनना सुरू करेंगे जब जाली वाला स्थान आएगा उस जगह पे हम फिर से फंदे को बढ़ाते हुए जाली यानि कि हम बनाएंगे जाली बढ़ाएंगे तो आप रुपी हमारा ये फंदा बढ़ जाएगा देखिए यहाँ पे पहुँचे फंदे को अपनी ओर करेंगे और ये जाली बना लेंगे फिर से हम बोनते चले जाएंगे जब जाली आएगा जैसे यहाँ पर लाष्ट जाली फंदे को अपनी ओर करेंगे और जाली बनाते जाएंगे और लाष्ट का जो दो फंदा रहेगा यहां उल्टा बुनेंगे पौडर की रूप में अब उल्टे तरब से पुरा उल्टा भुनेंगे, सीधा तरब से इसी तरह हम जाली बनाते हुए, इसे कुछ लाइन में complete कर लेंगे, इसे हम देखिए, जाली कितना बनाए हुए हैं, जाली हम इसे बना कर complete किये हुए हैं, 1, 2, 3, 4, 5, पांच जाली बनाकर हम यहाँ पर complete किय पांच जाली बनने तक आप इसे बुनती रहें इस तरह से देख सकते हैं आप यहाँ पर का भी जाली बना हुआ है यहाँ भी है और एक यहाँ भी है चार जाली चार जगह जाली बना हुआ है अब हम यहाँ पर बाह निकालेंगे आनिकि बाह हम यहाँ बंद करेंगे दोनो ब तो देखे इसे बुनने के लिए हमें क्या करना है पहला दो उल्टा बॉर्डर का जो हम रखते चले आ रहे हैं उसे रख लेंगे फंदे को नीचे की और करेंगे और सीधा बुनेंगे दो तीन चार पाँच छे साथ आठ यानि कि यहाँ पे दो अगर इसे हम जोड़ेंगे त तो आठ हमारे पास आठ फंदा है अब हम बाकी फंदों को यहाँ पे पाह का जो है एक जाली से दुसरे जाली तक पहुंचे पर जो फंदा मिलता है हमें वो सब हम बंद करते जाएंगे तो बंद देखिए हमें किस तरह करना है आप दो तिन तरीका है बंद करने का आप जि कि चे का फंडा आगे की ओर लाकर बंद करiliं के तो इस तरह से बुुनते हुए हम एक जाली से दूसरे जाली तक पहुंचेंगे देखिए इस तरीके से अब हम यहाँ पे कितना फंदा बून कर बंद कर रहे हैं यह हम अगली बाह जब हम बंद करेंगे अगली बाह में उस बक्त हम आपको यहाँ पे गीन जो फंदा जो हम बंद कर रहे हैं वो फंदा हम गीन कर बतला देंगे देखे इस तरह से और कुछ जादा यहाँ पे टाइट टाइट फंदा हमें नहीं गिराना है अगर टाइट गिराएंगी तो बहां सिकुड जाएगा इसलिए हम हलके हलके हाथों से बुनते हुए इसे कम्प्लीट करेंगे देखे हमें यह जो चोटी चला जा रहा है इसे भी हमें बंद करना है तो इसे बंद करने के लिए लाश्ट यहाँ पर हम यह बंद कर दिए अब देखे आप यहाँ पर इतना दूर तक बंद हो गया है यह कानहाजी का बाह यहाँ पर निकल गया है अब हम ये फंदा इस पे ले लेंगे सलाई पे और बाकी जो है हम बुनना सुरू करेंगे देखिए पीछे हम पीठ पर यहां आठ फंदा है अब पीछे देखिए कितना फंदा बुन रहे हैं एक दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, एक्यारा, बारा, तेरा, चाओदा, पंदरा, सुल्ला इस पे आठ है यहां पे आठ का ठीक डबल सुल्ला है ठीक है अब हम यहां पर बाह में जो फंदा हमें बंद करना है उन फंदों को अब हम गीनेंगे कितना फंदा हम यहां पे बंद करते हैं देखिए यह रहा सबसे पहले दो फंदा हम बुन लेंगे पीछे की फंदे को आगी की और लाकर गिरा देंगे एक फंदा ठीक है यह रहा दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नौ दस एक ग्यारा बारा तेरा चौदा और एक पंदरा अब हमारे पास बचेगा देखिए यहाँ पे यह चोटी तक का फंदा को हम बंद किये अब हमारे पास बचेगा आठ फंदा तो इसे भी हम बून लेंगे यह इस तरह से आठ फंदा भी हम बून लेंगे लाश्ट का दो फंदा हमें उल्टा बूनना है इस चीज को ध्यान में रखेंगे अगर आप बॉर्डर बना रहे हैं तो तो यह लाश्ट का दो फंदा अब उल्टा तरप से पूरा उल्टा बूनेंगे सबों को एक साथ मिलाते हुए हम बुनेंगे इस तरह से जितना भी फंदा है यहाँ पे जोडते हुए मिलाते हुए हम बुनकर कम्प्लिट करनेंगे देखिए यह एक तरफ का हो गया अब यह हम दुसरे तरफ का इस तरह से इसे जोड कर बुनेंगे एक साथ ये भी कम्प्लीट हुआ अब हम इसमें कुछ लाइन सीधा तरप से सीधा और उल्टा तरप से उल्टा बूनते वे कुछ लाइन हम यहाँ पर कम्प्लीट कर लेंगे यह हमारा उल्टा तरफ का लाइन कम्प्लीट हो जाता है कम्प्लीट हो गया अब देखे यहाँ पर इस तरह से बाह निकल गया यह बाह आ गया यह चोली हम और भी एक बतला चुके हैं लेकिन इसे हम दुबारा इसलिए बता रहे हैं क्योंकि यहाँ पर हम डबल बाॉर्डर के दौरा बनाना बतला रहे हैं इसलिए हम इस चोली को फिर से बनाना बतला रहे हैं यह कितना खुबसूरत लगेगा अगर आप यहाँ पे दूसरे color का border दूसरे color से देंगी और इस अब दूसरे color से बूनेंगी अगर आप तो देखें कितना खुबसूरत लगेगा तो इस तरह से हम कुछ line यहाँ पे बून के complete कर लेंगे इस तरह से देखिए यहाँ पे हम दो color से चोली बना कर आप लोगे के पास में लाए हुए हैं यह जो गले का border आप देख रही हैं यह border हम अलग color से बनाए हैं और पूरा चोली यहाँ पे हम अलग color से बनाए हुए हैं यह इस color का उनसे बनाए हैं और जो गला हम बनाए हुए हैं गला का border वो इस color के उनसे बनाए हुए हैं तो इस तरह से इसे बनाए हैं यहां तक तो हम आप लोगों को बता चुके थे कि बाह किस तरह से निकाला जाएगा बिल्कुल सेम तरीके से हम यहां पर बाह तक निकाल च देखिए हम यहां कुछ अलग तरह का डिजाइन बना रहे हैं जो आपको लगेगा कठिन है लेकिन अगर आप ध्यान से इसे समझ लेंगी एक बार में तो यह एक जरासा भी आपको कठिन नहीं लगेगा आराम से आप इसे बना सकेंगी डिजाइन कुछ इस तरह का है देख सकती है आप यह डिजाइन है यह डिजाइन हम बनाए हुए है यहां से यह जाता है यहां तक आएगा फिर इस जगह से शुरू होगा जाली यहां खत्म होगा फिर इस जगह से शुरू होगा जाली यहां खत्म होगा इस तरह से यह बढ़ बता जाएगा, तो यह तो अधूरा है, लेकिन हम आप लोगों को, दूसरे कलर पे यहां बतला रहे हैं, यह चीज हम इस वक्त नहीं द았ने यहां पे हम यह यह चीज नहीं बतला हैंगी, यहां पे हम डाइरेक्ट इस color से डालेंगे, चोली हम इस color से बनाएं, तो घेरा हम इस color से डालेंगे, तो घेरा में सबसे पहले तो हमें फंदा बढ़ाना पड़ेगा, एक line फंदा हमें बढ़ा लेना पड़ेगा, तो ये इस तरह से एक हम बुन लिए, पहला फंदा जो है हम बुन लिए, तुसरा फ इस तरह से जाली बनाते हुए हम इस लाइन को कम्प्लिट कर लेंगे और उल्टा तरप से हम पूरा उल्टा बून लेंगे इसके बाद हम डिजाइन बनाना सुरू करेंगे यह आप छोटे कानाजी का पुसाक में बना सकते हैं अगर आप चाहेंगी तो जीरो से एक नंबर की कानाजी में या जितने नंबर की कानाजी का आप चाहती है चोली बना ले चोली बना लेने के बाद में आप उस पुसाक को डाल सकती हैं हम ज्यादा चोली तो सलाई से नहीं बनाए हुए हैं लेकिन जो भी चोली हम सलाई के द्वारा डाले हुए हैं उसका लिंक हम डिस्क्रिप्सन बॉक्स में डाल देंगे आप उससे देखें इसके बाद अगर आप लोगों को जैसा जरूरत रहेगा अगर आप लोग चाहेंग होता है लास्ट लाइन तो हम बून लेंगे लास्ट फंदा जो है हम इस तरह से बून लेंगे अब उल्टा तरब से पलट लेंगे और पूरा उल्टा बूनेंगे उल्टा तरब से हमें पूरा उल्टा बूनना है तो इस तरह से हम उल्टा तरब से एक लाइन पूरा यह उल्टा बुन लेने के बाद में अब हम सीधे डिजाइन शुरू करेंगे डिजाइन आप थोड़ा ध्यान से देखें अगर आप एक बार डिजाइन समझ लेंगी बिल्कुल भी आपको यह कठिन नहीं लगेगा आप आराम से इसे बना सकती है बहुत ही हलका डिजाइन है अगर आप चाहती हैं तो इस डिजाइन से आप जुगल जोड़ी का चोली बना लें जुगल जोडी का चोली बना लेने के बाद से इस डिजाइन को आप फंदे को ना बढ़ाते हुए डाइरेक्ट डिजाइन बनाना सुरू कर दे तो ये जुगल जोडी पर भी काफी अच्छा लगेगा इस तरह से देखिए एक फंदा हम उतार लिए दूसरा फंदा बुन लिए अब फंदे को अपनी ओर करेंगे फंदे को नीचे की ओर रहने दे हाँ अपनी ओर करेंगे फंदे को और एक जाली बनाते हुए इस तरह बुन लेंगे फिर से फंदे को अपनी और करेंगे और एक जाली बनाते हुए हम इस फंदे की गिंती करेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच आप देख रहे हैं कि दो, पहले हम दो फंदा बून लिए सिधा फिर एक फंदा से हम इस साइड भी जाली बनाए और इस तरब भी जाली बनाए इसके बाद फिर तीन, दू, पाँच, पाँच फंदा हम यहाँ पे बूने हैं एक जाली जो हम बना रहे थे उस दोरान हम फंदा की गिंती किये गिंती करने से हम पाँच बना फिर से इसी चीज़ को दोहराएंगे, ध्यान दे एक जाली बनाएं, फिर से फंदे को अपनी ओर करेंगे और एक जाली बनाते हुए पाँच फंदा हम गिनेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच फिर से हमें इसी क्रम को दोहराना है एक जाली बनाए, फंदी को अपनी और करेंगे, एक जाली बनाते हुए, पांच फंदा की गिंती करेंगे दो, तीन, चार, पांच, तो इस तरह से बुनते हुए हम इस लाइन को कम्प्लिट कर लेंगे और उल्टा तरफ से पूरा उल्टा बुन लेंगे अब देखिए, अब हम जो अभी आप लोगों को जाली बतला हैं, वो ये जाली बनाना बतला है बन जाएगा, देखिए अब इस पे हमें क्या करना है, उल्टा तरफ से पूरा उल्टा बून चुके हैं, अब हम सीधा तरफ बूनेंगे, सीधा तरफ आए हैं, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक जाली हो गया है, अब हम देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले तो एक फंदा उतार लेंगे और ये दूसरा फंदा को भी बुन लेंगे अब यहाँ पे देखिए जाली है हमें इस साइड में तो जाली नहीं देना चाहिए क्योंकि इस साइड में फंदा नहीं है इसलिए हम इस साइड का जाली को बंद कर देंगे तो यहाँ पे हम जाली बंद कर दिये अब ये जो बीच का जो लाइन जा रहा है इस पे हमें अपनी और फंदे को करना है और इसे उल्टा बुनना है ये उल्टा बुन लिए हम फिर फंदे को नीचे की और करेंगे फिर ये जाली जो बना हुआ है इसे हम इस तरीके से बुन अब देखे अब हमें यहाँ पे जाली बनाना है तो फंदे को अपनी ओर करेंगे लेकिन जाली बनाने से पहले हम दो फंदो को एक साथ बुनेंगे यह जो दो फंदा आप देख रहे हैं एक और एक दो इन दो फंदो को हम एक साथ इस तरीके से इस तरीके से नहीं करेंगे हम इस तरीके से बुनेंगे और जाली बनाते हुए इसे बुन लेंगे तो जो जाली हम बनाए फंदा बढ़ गया लेकिन यहाँ पे फंदा घट भी गया अब फिर एक फंदा हम बुन लेंगे इस तरह से अब फिर देखिए ये दो बुनना है और यहाँ पे जाली हमारा बनेगा तो ये दो को हम किस तरह यहाँ पे हम फंदे को अपनी और नहीं करेंगे क्योंकि हमें यहाँ जाली नहीं बनाना है फंदे को नीचे की और रहने दें इस तरब से दो का एक कर लेंगे अब हमारे पास एक फंदा कम हो गया तो हम फंदे को अपनी और करेंगे और एक जाली बना लेंगे इस तरह से जब हम यहाँ यह पुसाक बना रहे थे श्टार्ट जब हम जाली बनाना कर रहे थे तब जो हम एक एक फंदा बढ़ाते चले गय जिर्प जब ये फूल सुरू होता है उस वक्त हम फंदे को जो बढ़ाते हैं पस उतना ही हमारे पास फंदा बढ़ेगा अब देखिए अब ये फिर बीच का चोटी आ गया फंदे को अपनी और करेंगे इस चोटी को हम उल्टा बुन लेंगे फिर फंदे को नीचे की और करे दो का एक करते हुए जाली बना लेंगे फिर से एक सीधा बुन लेंगे और अब इस वक्त हम दो का एक इस तरफ से करेंगे करते हुए इसे भी बुन लिए यहाँ पे हम जाली बना लेंगे फिर से फंदे को अपनी और करेंगे एक उल्टा बनाएंगे बस यही क्रम चलता रहेगा यह पूरा शलाई में देखी में यह देख रही है आपकी यह इस तरह से कम होता हुआ नजर आरहा है और जाली यहां पे बन रहा है अब हम इस बार जो करेंगे उस पे भी हम यहां पर बताएंगे सब से पहले हम इसी तरीके से इस लाइन को बुन कर complete कर लेंगे और उल्टा तरप से पूरा उल्टा बुन लेंगे देखिए इस तरह से बन कर आ रहा है अब हम लाश्ट यहाँ पे एक लाइन और बुनेंगे तो यह फूल बन कर complete हो जाएगा इस बात का ध्यान रखना होगा कि जैसे जैसे हम फूल बनाते जाएगे यानि दूसरा फूल बढ़ेगा दूसरा फूल जब बनना सुरू होगा तब ये तीन जाली ना रहकर जाली का संख्या बढ़ जाएगा लेकिन वहाँ पर हमें ध्यान रखना होगा कि वहाँ जिस तरह से दूसरा फूल बनेगा तो तीन जाली जैसे complete होगा तैसे हम एक नया जाली फिर से दोनों किनारे से बनाना शुरू कर देंगे तो चलिए सबसे पहले हम इस लाइन को complete करके इस फूल को पूरा complete करते हैं हमारे पे भी हम बीच में चुकि अगर हम इधर भी जाली बनाएंगे तो इधर हमारे पास फंदा नहीं है इसलिए सिर्फ हम यहाँ पे इस तोनों को ही जोड़े हुए हैं यहाँ पे हम इस साइट का जो है जाली वो नहीं बनाये है प्लेन बून दिए जो भी फंदा बचेगा आपके पास वो आप प्लेन बून दिजेगा तो यहाँ पे चलिए अब हम सुरू करते हैं जो फंदा देख रहे हैं आप इस फंदा से हम जाली को बनाये थें तो इस फंदा को हमें उल्टा बुनना है इस तरह से उल्टा बुन लिए यह एक निसान रहेगा कि हाँ हम यहाँ पे जाली बनाते हैं इसके बाद यह एक सीधा दूसरा भी सीधा अब देखिए तीन पर इस तरफ लेके उतार लेंगे और यानि कि देखिए यहांकर इस तरे के से ले लिए फंदे को इस सलाई पे और ये जो फंदा हम बुने उसे इस तरह से निकाल लिए ठीक है निकाल लिए हम अब फिर से फंदे को अपनी और करेंगे यहाँ पे तीन हो गया देख रहे हैं यहाँ कि इस तरह से यहाँ पे कोना बन गया है यह तीन यहाँ पे तीन का एक हो गया अब एक जाली चुकी हमें इधर भी बढ़ाना है तो ये हम बढ़ा लिए एक जाली फिर से हम एक फंदा बुन लेंगे और ये तो जो चला जा रहा है चोटी वो चोटी है तो उसे हम एक उल्टा बुनेंगे ताकि ये पता चल सके कि हाँ यहाँ पे चोटी है इस जगा से हमे फिर से नया फुल सुरू करना है ये एक बुने, दुसरा बुने, फंदे को अपनी ओर किये यहां भी हम इसी तरह करेंगे दो का एक कर लेंगे सबसे पहले जाली बनाते हुए, ये देखिए, दो का एक हो गया, जाली बनाते हुए इसके बाद इस फंदे को इस पे लेंगे और ये फंदा इस तरह से उतार लेंगे इसके बाद इसे हम टाइट कर लेंगे फंदे को अपनी ओर करेंगे एक और जाली बना लेंगे फिर से एक फंदा बुन लेंगे और ये जो बीच का है ये हम उल्टा बुन लेंगे इस तरह से उल्टा बून लिए फिर से एक फंदा प्लेंग बूने दूसरा फंदा भी प्लेंग बूने जाली बनाना है हमें यहां पे तीन का एक करना है तो यह दो फंदो को एक बार में बून लिए और यह एक फंदा इस तरह से ले लेंगे और इसके उपर से फंदे को गिर अब एक फंदा यहां जाली बनाते हुए बना लेंगे तो इस तरह से देखे ये बनकर तयार होगा तो अब हम इस लाइन को इसी धंग से कम्प्लिट कर लेंगे और उल्टा तरब से पुरा उल्टा बुन लेंगे ये अब ये लाइन कम्प्लिट होता है उल्टा तरब से बु अब नया फूल हमें फिर से शुरू करना है, तो देखे उसके लिए क्या करेंगे, सबसे पहले दो फंडा, एक फंडा उतारेंगे, दूसरा बून लेंगे, जैसा कि हम इस पर बूनते आए हैं, अब यहां पर हम एक फंडा इस तरह से उल्टा बूनेंगे, उल्टा बून लि गाल के पास जब हम आएंगे तब फिर से एक जाली यहां बनाएंगे एक जाली यहां बनाएंगे तो देके बीच में इन में किता स्रूरी हुम के थे पांच फंदा से अब देखिएए अब हमारे पास कितना फंदा है दो ती, चार, पांच, छे, और एक साथ, साथ फंदा होता है फिर से हम जाली बनाएंगे तो आथ फंदा हो जाएगा अब यहाँ पे हम फिर से जाली बना लेंगे हम इतना दूर बुने है, साथ फंदा बुने है दो फंदा हमारा पांच का जो हम जाली बनाए, पांच का जो हम फूल बनाए तो यहाँ एक एक फंदा बढ़ा था, तो पांच से दो फंदा बढ़कर साथ हो गया साथ यहाँ पर डाले हैं, अब देखें फिर से यह जगा जो बीच का है जहां से हम जाल पहला बनाएँ उसी जगा से फिर हम एक जाली बनाएँगे इस तरह फिर फंदे को अपनी ओर करेंगे और फिर एक जाली बनाएँगे इस तरह अब 5 के जगा हम 7 फंदा लेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, यहाँ पे एक फंदा गड़ बढ़ा रहा है आपका साथ जाली, यहाँ पे साथ फंदा होगा, तो साथ फंदा हम कर लेंगे, इसके बाद यहाँ पे एक जाली बना लेंगे हम इस तरह से ठीक है, फिर से एक फंदा यहाँ हम बढ़ाएंगे, देखिए अब एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, साथ फंदा हो गया अब फिर से हम फंदे को अपनी ओर करेंगे और एक जाली यहाँ बढ़ा लेंगे और फिर से हम फंदे को अपनी ओर करेंगे, एक जाली बनाते हुए अच्छा, यहाँ भी हम एक जाली बनाते हुए नहीं गिंती किये थे, इसलिए छे फंदा आ रहा था एक जाली जब हम बनाएंगे तो इस फंदे को हम गिंती करेंगे एक दो तीन चार पांच छे और यह रहा साथ फिर से फंदे को अपनी ओर करेंगे, एक जाली इस तरफ से बनाएंगे और एक जाली इस तरफ से बनाएंगे अब देखे जाली बनाते के करम में इस फंदा की गिंती हम करेंगे तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, साथ हो गया, फिर से फंदे को अपनी और करेंगे, और एक जाली बनाएंगे, फंदे को अपनी और करेंगे, और साथ फंदा बुन लेंगे, तो इस तरह से करत और उल्टा तरफ से पुरा उल्टा बुनेंगे इसके बाद हम फिर से इसी जाली को फिर से बनाना यहां पे सुरू करेंगे जिस ठंग से हम यहां बनाये हैं उसी तरह हम बनाते हुए तीन जाली बनाकर कंप्लिट कर लेंगे तीन जाली बनाने के बाद में फिर हम दूसरा जाली दूसरा नया फूल हम शुरू करेंगे तो सबसे पहले हम इस तरह से तीन जाली बना लेते हैं सबसे पहले आप इस लाइन को बुन ले और उल्टा बुन कर कम्प्लीट कर ले फिर हम आगे आपको दुसरा जाली भी बनाने के लिए बताएंगे अब यहाँ पे देखिए एक फूल यहाँ से आते ही यहाँ खत्म हुआ दुसरा फूल यहाँ से सुरू हो रहा है जो यहाँ खत्म होगा तो दुसरा फूल का एक जाली तो हम बता दिये हैं अब दूसरा जाली हम बना लेंगे, बताएंगे, फिर आप तीसरा जाली तक complete कर लिजेगा, तीसरा जाली बनाके उल्टा बुन लिजेगा, तब फिर आगे आप लोगों को चौथा जाली में किस तरह से दोनों एक साथ करना है, वो बतलाएंगे, सबसे पहले, एक फंदा उत करते हुए जाली को तयार करेंगे, इस तरह से, जैसा कि हम यहां भी बतला चुके हैं, उसी तरह से, अब यहां पे देखिए, अब हमारे बीच में कितना फंदा हमारा है, एक, दो, तीन, तीन फंदा बीच में आ रहा है, यानि कि यह अभी इस वक्त और जाली बनेगा यहा पंदो को एक किये, अब हमारे पास हो गया है, पांच जाली, पांच फंदा हो गया बीच में, यह पांच फंदा अभी बनेगा तब तक आप देखिए, कितना जाली और बन कर तयार होता है, फिर हम फंदे को अपनी और करेंगे, और एक जाली बना लेंगे, अब यह बीच क पंदों को हम बून लेंगे तीन, चार और ये दो का एक करेंगे तो आ जाएगा पांच ये हो गया पांच फिर से जाली बनाएंगे यहाँ पे और फिर से एक उल्टा बून लेंगे तो देखें यहाँ पे इस तरह से बन कर तयार हुआ ये फूल जैसे की यहाँ से यहाँ गया है अब दूसरा जाली यहाँ से जा रहा है यहाँ से जाते हुए इस तरह जाएगा जैसी इसमें समझगे ये एक फूल आपका ये एक फूल यहाँ बन कर तयार हुआ लेकिन दूसरा फूल यहाँ से यहाँ तक जाएगा दूसरा फूल में देखिए पहला फूल में एक, दो, तीन, तीन जाली में समाप्त हो गया था लेकिन दूसरा फूल में एक, दो, तीन, चार, चार जाली में समाप्त होगा तो हम चार जाली का इंतजार नहीं करेंगे और हम तीन जाली complete होते ही दूसरे तरफ से दूसरा फूल का जाली बनाना शुरू कर देंगे यह हम परती एक बार करेंगे क्योंकि फंदा तो जाली तो हमारा यहां पर बढ़ता चला जाएगा इस शुरुवात में यहां तीन था अब चार हुआ फिर पांच होगा फिर छे होगा फिर साथ होगा इस तरह से तो हम उतना लंबा तक बुनने के बाद में दूसरा फूल बनाना शुरू नहीं करेंगे ठीक तीन जाली हमारा कंप्लीट होगा और हम दूसरा फूल का जाली यहां पर बनाना शुरू कर देंगे इस चीज को हम आप लोगों को बतलाना चाहते हैं तो अब इस तरह से आप यहां पर तीसरा जाली तक यानि यह लाइन कंप्लीट कर लीजिए उल्टा बून इसके बाद हम बतलाएंगे अब देखिए अब जैसे कि यहां पर हम देखिए यह फूल कुछ इस तरह से बन कर आ रहा है तो इस तरह से बन कर आ रहा है तो यह फूल खतम हुआ दूसरा फूल यहां खतम होने में भी एक बार एक लाइन और बुनना होगा नहीं एक जाली औ अगला फूल का सुरुवात कर देना है वो हम देखे किस तरह से करेंगे जैसे कि ये पहला फंदा उतार लेंगे दूसरा फंदा भून लेंगे एक फंदा जो उल्टा है वो उल्टा हम इस तरह भूनेंगे और यहां पे हम जाली बना देंगे जाली बना लेने से क्या होगा कि आपका ये अगला फूल का सुरुवात हो गया यहाँ पर और साथ में हम इसे भूनते भी चले जाएंगे इस फूल को भी हम complete करते चले जाएंगे तो फंदे को अपनी ओर करेंगे और जो हम इस तरह से बतलाए हैं कि यह जाली बनाएंगे दो काएक करके और एक फंदा इस सलाई पर ले लेंगे और इस फंदे को आगे की ओर से इस तरह गिरा लेंगे यह चीज जो हम बतला हैं यह चीज लाश्ट यहाँ पर करते चले जाएंगे फिर फंदे को अपनी ओर करेंगे और यह जाली बनाएंगे फिर से हमें नयाब फूल यहाँ पे शुरू करना है तो नयाब फूल शुरू करने के लिए ये बीच का जो है ये बीच का जो है जहां हम एक एक उल्टा बीच-पीच में देते जा रहे हैं उस अस्थान पर आएंगे हम और फंदे को अपनी ओर करेंगे एक फंदा एक जाली बनाएंगे इस तरह फिर से फंदे को अपनी ओर करेंगे एक जाली बनाएंगे इस तरह अब यहाँ दो बुन लेंगे सिधा एक और एक दो अब फिर से देखिए हमें यहाँ तीन का एक करना है तो तीन का एक हम उसी धंग से करेंगे दो फंदों को जाली बनाते हुए इस तरह हम बुन लिए एक फंदा उतार लेंगे इसे इसके उपर से गिरा देंगे टाइट कर लेंगे और फिर से हम यहाँ एक जाली बनाएंगे तो इस तरह से देखे यहाँ पे आप देख सकती है इस साइड से यहां से एक फूल सुरू हो रहा है यहां से एक फूल सुरू हो रहा है यह एक फूल बन गया दूसरा फूल बन गया इस साइड से एक एक सुरू हो रहा है तो अब यह अगला सलाई में जब हम जाएंगे अगला सलाई यानि उल्टा बुनने के बाद अगला में जब हम आएंगे तो यह दोनों फूल को यह जो फूल बनना भी शुरू हुआ है इसे हम 3 जाली तक बनाएंगे और फिर एक दूसरा नया फूल यहां सुरू करेंगे फिर यह अपना बनता रहेगा और यह नया फूल यहां से सुरू हो जाएगा तो इस तरह जितना पूसाग का लंबाई है उस लंबाई को हम तय करेंगे। तरह कहीं भी नहीं बढ़ादा आ है अंपूदा से इस तरह कासा है जली में एक एक खेंद से क्वाना करत को वnegर लेगा। तो इस तरह से हम इसे लंबाई तक बूट लेंगे इस तरह से इसे हम इतना बना कर complete की हुए है ये फूल बना है एक, दो, तीन, चार चार फूल में यहाँ हम last कर देंगे अब हम यहाँ पे यह चारू फूल बना लेने के बाद में देखिए, जब चौथा फूल हम बनाएंगे तो ये बीच में एक सिर्फ फूलटा चला जाएगा बाकी जितना भी फंदा इधर बढ़ा हुआ रहेगा वो सब हम सीधा बून देंगे जैसा कि आप यहाँ पे देख रही है तो इस तरह से बूनते हुए हम इसे पूरा कम्प्लीट कर लिए अब हमें इसी कलर से बॉर्डर देना है किनारे में ये यहाँ पर कम्प्लीट होता है ये फूल देखने में इस तरह का लगेगा तो अब हमें जब यहाँ पे बॉर्डर देना है उल्टा उल्टा सब तरब से उल्टा ही हमें बॉर्डर देना है देखिए इस तरह का बॉर्डर देंगे हम ये जो इस तरह का बॉर्डर होता है उल्टा ये बॉर्डर हम देंगे तो इसे देने के लिए हम धागे को यहां से कट कर लेंगे उल्टा तरप से हम धागा जोड़ेंगे इस पे और जिस कलर से आपको बॉर्डर देना है उस कलर का धागा आप जोड़ दे चुकि हम चोली में जो कलर डाले हुए हैं उसी कलर से हम यहां भी बॉर्डर देंगे सबसे पहले हम एक फंदा यहां पे सीधा भून लेंगे उल्टा भून लेंगे एक फंदा हम इस तरह से इस तरह से हम एक फंदा उल्टा भून लेंगे उल्टा भूनने के बाद में हम दोनों तरब से उल्टा में जो बॉर्डर दिया जाता है वो बॉर्डर देंगे या आप कोई भी अपनी एक छानू सारे हाँ पे चार लाइन का बॉर्डर देकर इसे बंद कर दें सारे फंदो को बंद कर दें तो आपका ये पुसाग बंद कर तयार हो जाएगा यहां हम एक लाइन बॉर्णने के बाद में जब हम सीधे तरब से आएंगे बॉर्डर देना शुरू कर देंगे हम चार लाइन या छे लाइन का बॉर्डर देने के बाद में सारे फंदो को बंद कर देंगे इस तरह से देखिए ये लास्ट लाइन जब हम बून लिये यहाँ पर बॉर्डर जो हम हलका सा दिये हम चार लाइन में इसे गिराते हुए complete हम किये हुए है complete जब हम कर लिये तो अब हम यहाँ पर ये जो बीच का भाग जो खुला हुआ है ये बीच का भाग हम सिल देंगे सिल देने के बाद देखे कितना खुबसूरत लगेगा इस तरह से ये पूरा बन जाने के बाद इसे हम सिल चुके हैं सिलने के बाद ये देखने में कुछ ऐसा लगेगा ये यहाँ से लेकर हम यहाँ तक सीले हुए हैं इतना दूर हम खुला छोड़े हुए हैं अब इसमें अगर आप कुछ मोती वगेरा से सजाना चाहती हैं तो सजा भी सकती हैं इस तरह से ये पुसाख कम्पलीट होता है उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को ये पुसाख अच्छा लगा होगा अच्छा लगा तो लाइक करें सेयर करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू